ताज़ा हो ले वित रिया में आप सभी का स्वागत है, मैं हूँ रिया भारत में टालेंट की कोई कमें नहीं है देश में कई युवा बेहद अच्छे स्टार्टप भी चला रहे हैं इनमें से एक हैं 23 साल के आशेव हावे जिनका स्टार्टप कुड़े से जूते बनाता है और उनसे इंग्रेस होकर उद्योग पती आनन्द महिंद्रा ने इस स्टार्टप में फंडिंग करने का उपफर दिया एक ट्विट के जर्ये अब आनन्द महिंद्रा को उनके स्टार्टप के बारे में पता चला उन्होंने कहा कि ये उस तरह के start-ups हैं जिनके लिए हमें प्रोच साहन देना चाहिए जिनको हमें आगे बढ़ाना चाहिए केवल बड़े uniform को नहीं उन्होंने कहा कि वो एक जोड़ी जूते खरिदने वाले हैं क्या कोई उन्हें इन्हें लेने का सबसे बहतर तरीका बढ़ा सकता है इसके साथ उन्होंने कहा कि और जब वे फंड जुटाते हैं तो उन्हें भी शामिल कर लिया जाए और जुलाई 2021 में उन्होंने start-up शुरू किया था आशाए भावा के बारे में आपको बताएं तो जुलाई 2021 में इस start-up की शुरूआत की गई थी इसका नाम थेले है कंपनी ने 50,000 से ज़्यादा plastic bag और 35,000 plastic bottle से material का दोबारा इस्तमाल किया है और इस प्रकार से ये जूते बनाते हैं भावे का इस business का idea जो आया था और तब आया था जब वो 2017 का वक्त था Bachelor of Business Administration यानि की BBA की पढ़ाई कर रहे थे और ये उनके college के समय का एक project था जिस पर उन्होंने काम किया था अब युवाव, Udemy, Udemy का या idea एक सफल business model बन चुका है वरतमार में company जूतों के बजार में Nike और Puma जैसे brands की मुगाबले छोटी दिखती है लेकिन company की जल्द, company जल्द ही यूरोप और अमेरिका के बजारों में अपने products को बेशने की बड़ी यूज नाम है और महिंद्रा ने भी support किया है, fund देने की बाद भी कही है college में project के तौर पर उन्हें या idea आया था आशे भावे ने plastic और rubber से बने sneakers का या idea 2019 में M.E.C. University में Eureka Startup Pitch Competition में पेश किया था वहाँ मिली जीत से उन्हें होसला मिला, यहीं से और idea आया इससे भावे को prototype पर काम करने के लिए भी funding मिलने में मदद हुई उनके sneaker का design basketball sneaker के fashion से प्रेरित है जो 2000 के दशक की शुरुआत में था और Eureka Startup Best Management Company से कच्चा माल खरिता है plastic bag, गर्मी और pressure की मदद से एक fabric में बदन ले जाते हैं और जिन्हें Thelitex कहते हैं, fabric को shoe के pattern में काटा जाता है और plastic बोटलो को एक fabric के तौर पर recycle किया जाता है जिसे आरपट कहते हैं और इसे lining, shoeless, packaging और दूसरे भागों के लिए इस्तिमाल किया जाता है इसके एक जोड़ी जूते को बनाने के लिए 12 plastic bottle और 10 plastic bag का इस्तिमाल किया जाता है बस इतने में ही सब कुछ जाता है और ये चार variants में आते हैं जिनकी कीमत 99 डॉरल करीब 7000 रुपे का है तो थोड़ा महंगा है लेकिन वर्थ है फिलाल इस वीडियो में इतना ही और भी खबरों के लिए नियूस प्यार के साथ बने रहें लगतार ऐसी कहानी आपको सुनाते रहेंगे धनिवाद